अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक्स हेल्थ केयर पर आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त हकीम खान। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं shilajit के बारे में, और वो कुछ खास बातें shilajit की फ़ायदे में आपको बताऊंगा जो आपने कभी नहीं सुने होंगे। जैसे ही shilajit का नाम आता है तो इसको लगता है, हमको लगता है कि ये सिर्फ मर्दों के लिए चीज़ है और गंदे गंदे पोस्टर जो है इस पर लगे होते हैं मार्केटिंग करने के लिए, उससे हमें समझ में आता है कि ये जो है मर्दों के लिए चीज़ है। लेकिन ये बात बिल्कुल गलत है। ये एक रसायन है और रसायन औरतों के लिए भी उतना ही फ़ायदेमंद है और मर्दों के लिए भी। आगे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे ये फ़ायदा कर सकती है। सबसे पहले जानते हैं कि shilajit क्या होती है। Shilajit जो होती है, हिमालय की पहाड़ियों में दो चट्टानों के बीच में एक स्राव निकलता है, उसे shilajit कहा जाता है। ये ज़्यादातर रो, रो फॉर्म में होती है, क्रिस्टल के फॉर्म में होती है, जिसको कि शोधित किया जाता है और शोधित करने के बाद ही इसको इस्तेमाल करना चाहिए, वरना आपको नुकसान भी हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि क्या-क्या इसके फ़ायदे हैं। इसके मैं कुछ आपको नौ फ़ायदे बताऊंगा, तो ध्यान से सुनिए। पहला फ़ायदा है क्रोनिकल फटीग सिंड्रोम, यानी आपको हमेशा थकान महसूस होती है, आपको हमेशा लेटे रहने का मन करता है, शरीर थका थका महसूस करता है, आपको कुछ और काम करने का मन बिल्कुल नहीं करता। तो ये क्या है, उस थकान को आपकी दूर करती है और shilajit जो है बॉडी सेल्स के अंदर जो है एनर्जी का प्रोडक्शन को बढ़ा देती है, जिससे आपकी थकान दूर हो जाती है। ओल्ड एज वाले लोग भी इसको ले सकते हैं, उनकी थक, उनको अंदर तो वैसे ही थकान रहती है, तो उनकी थकान भी इससे दूर हो सकती है। दूसरा है याददाश्त बढ़ाने में, अगर आपको भूलने की समस्या है तो भी आपके लिए shilajit बहुत ही ज़बरदस्त है। तीसरा है शुक्राणु बढ़ाने में, उनकी मोटिलिटी को बढ़ाने में। जिन लोगों के शुक्राणु की मोटिलिटी नहीं है और वो औलाद नहीं पा पा रहे हैं तो उनको shilajit लेनी चाहिए, जिससे आपकी मोटिलिटी बढ़ेगी और आप जो है शुक्राणु जल्दी जो है औलाद पा सकते हैं। इसके अलावा हार्ट अटैक में भी ये अच्छी काम करती है। जिन लोगों को हार्ट अटैक की संभावना होती है उनके अंदर कोलेस्ट्रॉल जो है बढ़ा होता है और ट्राइग्लिसराइड जो है बढ़ा होता है, तो उसको जो है कम करने का काम करती है ये। और इससे जो है एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं इसके अंदर, जिसकी वजह से आपके हार्ट को ये बहुत ही स्वस्थ रखने का काम करती है और हार्ट अटैक को प्रिवेंट करती है। इसके अलावा एंटी एजिंग इसके अंदर प्रॉपर्टी होती है, यानी आपकी उम्र, अगर आप shilajit का इस्तेमाल करते हैं रेगुलर, तो आपकी उम्र, आपकी जो है एज जो अगर पचास साल है तो आप पैंतालीस साल चालीस साल के लगेंगे। इसके अलावा आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करती है, जिससे आपको रोगों से लड़ने में सहायता मिलेगी। आप बार-बार नज़ला खांसी जुकाम का शिकार होते हैं तो उसको जो है ये प्रिवेंट करती है। इसके अलावा लिबिडो की कमी, यानी यौन इच्छा में अगर आपकी कमी आ गई है, आपका संभोग करने का बिल्कुल भी मन कर नहीं करता, पत्नी से आप डेली गालियाँ खाते रहते हैं, तो वहाँ पर भी ज़बरदस्त यौन इच्छा में जो है वृद्धि करती है और लिबिडो को जो है कमी को दूर करती है। इसके अलावा जॉइंट पेन में जो है ज़बरदस्त काम करती है और इसके अलावा एनीमिया यानी खून की कमी और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को बढ़ाने का काम करती है। अब बात करते हैं कि कितनी ग्राम मात्रा आपके लिए जो है ज़रूरत है, तो इसमें मैं आपको बताऊंगा सौ से एक सौ पचास मिलीग्राम आपके लिए पर डे में जो है सर्विंग होनी चाहिए। और इसको आप पानी में घोलकर या फिर जो है दूध में घोलकर जो है इस्तेमाल करें। यहाँ पे मैं आपको पानी में घोल के दिखा रहा हूँ, आप इसको पानी में घोलकर ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे ही उतरती नहीं चम्मच से, तो आपको इसको हाथ से जो है उतार लेना होगा, चम्मच में से, और फिर इसको अच्छे से घोल के आपको पी जाना है। शाम को लीजिए या सुबह ले लीजिए, यानी 150 मिलीग्राम तक आप जो है ले सकते हैं पर डे के हिसाब से। और इससे आपके अंदर जो है एनर्जी का प्रोडक्शन होगा, आप जो है आप जवान दिखेंगे, आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ेगी, लिबिडो की समस्या भी आपकी दूर होगी, जॉइंट पेन की समस्या, खून की कमी अगर आपको वो भी दूर होगी और टेस्टोस्टेरोन भी आपका जो है बढ़ेगा। अगर इसके साथ कुछ परहेज, इसके साथ परहेज भी करने होते हैं, ख़ास तौर पर यूरिक एसिड वाले लोग जो है, जिनको यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है वो इसको अवॉइड करना चाहिए shilajit को। प्रेग्नेंट वुमेन इसको ना ले, और इसके अलावा जिन लोगों को हार्मोन इम्बेलेंस है वो भी इसको जो है ना ले, क्योंकि इससे हार्मोन जो है बढ़ने लगते हैं, तो इम्बेलेंस अगर पहले से ही है तो आपको दिक्कत हो सकती है। अब बात करते हैं कि इसको आप कब ले सकते हैं। ज़्यादातर लोगों के दिमाग में रहता है कि shilajit को हमें सिर्फ सर्दी में ही इस्तेमाल करना चाहिए, तो ऐसा नहीं है। आप गर्मी हो, सर्दी हो, बरसात हो, किसी भी मौसम में आप इसको ले सकते हैं, बशर्ते कि आपको जो है जो यूरिक एसिड बढ़ा हुआ ना हो और आप प्रेग्नेंट वुमेन ना हो, तो इसमें आपको जो है कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। पानी या दूध के साथ मैंने आपको पहले ही बता दिया इसको लेना है आपको। और अब मैं बात करता हूँ कि जो दो बड़ी कंपनियाँ होती है, जैसे कि बैद्यनाथ और पतंजलि, इनके दोनों में प्राइस में बहुत डिफरेंस है। बद, जो बैद्यनाथ की जो है वो पंद्रह ग्राम की जो होती है shilajit की डब्बी, वो ग्यारह सौ रुपये की होती है, और जो पतंजलि दिव्य पतंजलि की आती है वो बीस ग्राम की होती है और जो है सिर्फ चौरानवे पचानवे रुपये की होती है। तो ये जो है क्या डिफरेंस है, तो दोस्तों ये होता है शुद्ध करने का जो प्रोसीजर होता है उसके अंदर जो है कितनी महंगी मशीनें लगाई हुई है या फिर कितनी सस्ती मशीनें लगाई हुई है, उस हिसाब से इसके प्राइस जो है डिसाइड होता है। जिस जैसे कि मेरे पास ये shilajit जो है वो शुद्ध मैंने घर पे ही की हुई है तो मुझे थोड़ा सस्ती पड़ गई, अगर मैं बाज़ार से शुद्ध की हुई लेकर आता तो थोड़ा ज़्यादा महंगी पड़ जाती है। तो यही फ़र्क होता है जो है shilajit में, जो है शुद्ध करने का जो है फ़र्क होता है, प्राइस उसी हिसाब से डिसाइड होते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों ना भूलें। धन्यवाद।